दो दिन पहले ये खबर आ रही थी कि स्टीव यून जो कि sentry का रोल प्ले करने वाले हैं, उनका सूट तैयार हो गया है और वो कॉमिक बुक मूवीज़ में अब तक का बेस्ट सूट होगा। उसके सिर्फ 24 घंटे बाद ही यार दोस्तों ये क्या होता है, वहाँ पे वो हटाए जाते हैं या फिर वो खुद ही छोड़ देते हैं शेड्यूलिंग कॉन्फ्लिक्ट्स की वजह से। अब यहाँ पे जब उनका अनाउंसमेंट दिखाया गया था तो बहुत से फैंस इस बात को अग्री नहीं करते थे कि sentry को उनको क्यों बनाया जा रहा है। हालांकि वो काफ़ी अच्छे एक्टर्स है, लेकिन यहाँ पे ryan gosling हो गया, henry cavill हो गया, उन सब के बारे में बातें चल रही थी। ऊपर से marvel स्टूडियोज़ जब से kang वाला हादसा हुआ है तब से बहुत आराम से कदम रख रहा है, जिसकी वजह से marvel स्टूडियोज़ को काफ़ी कड़े डिसीजंस भी लेने पड़ रहे हैं। हालांकि बात करें Thunderbolts की तो ये मूवी ऑडियंस को ज़रा सा भी अमेज नहीं करती जब तक इसमें sentry का इन्वॉल्वमेंट ना हो, क्योंकि जितने भी कैरेक्टर्स हम लोग देखे हैं वो सब तो आ तो रहे हैं, लेकिन वो जिस चीज़ से लड़ रहे हैं वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पे आज हम लोग बात करने वाले हैं कि आखिरकार ये सब क्या मैटर चल रहा है और क्या sentry यहाँ पे हम लोग को सोलो फिल्म में भी अपनी दिखाई देगा कि नहीं। जैसे कि हम लोग बात करें, लोग Thunderbolts को सुसाइड स्क्वाड से कंपेयर कर रहे हैं, जहाँ पे ग्रुप ऑफ सुपर हीरोज़ या फिर क्या एंटी हीरोज़ मिल के यहाँ पे एक बड़ी एंटिटी को रोकने की कोशिश करेंगे जो कि आउट ऑफ कंट्रोल हो गया है।
और उस
उसमें से sentry यही है, लेकिन अगर आप लोग कॉमिक्स पढ़ेंगे तो sentry तो भाई हीरो है जो कि बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है वर्ल्ड वॉर हल्क की स्टोरी लाइन में।
और यहाँ
यहाँ पे उसकी एक अपोजिट पर्सनालिटी है, या फिर हम लोग कह सकते हैं उसका एक ऑल्टर ईगो है जिसका नाम है वॉइड। वो अगर हावी हो जाते हैं उसके ऊपर तो वो विलन बन जाता है।
तो यहाँ पे
सीधे तरीके से हम लोग ये कह सकते हैं जो Thunderbolts की टीम है वो sentry से बैटल करने नहीं जा रही है, बल्कि वॉइड से जा रही है। भगवान उनकी रक्षा करे भाई, क्योंकि दोस्तों वॉइड एक ऐसा कैरेक्टर है जिससे sentry खुद ही डरता है, क्योंकि अगर वो उसके ऊपर हावी हो गया तो उसे कंट्रोल करना बस के बाहर हो जाता है। और एक बार तो कॉमिक्स में sentry थॉर से रिक्वेस्ट कर रहा था कि उसे ख़त्म ही कर दे ताकि उसके साइड वॉइड भी ख़त्म हो जाए, लेकिन उसी समय वॉइड आके टेक ओवर कर लेता है और बहुत भयंकर बैटल होती है। तो यहाँ पर दोस्तों sentry एक नया कैरेक्टर है, लेकिन कहीं ना कहीं ऑडियंस इसके बारे में कॉमिक्स में पढ़ रही है, उसकी स्टोरी समझने की कोशिश कर रही है और चाहती है कि इसे लाइव एक्शन में देखने को मिले। हालांकि बात करें प्रीवियस एक्टर्स की जो कि छोड़ दी है, तो बहुत सी ऑडियंस उस डिसीजन से खुश है क्योंकि वो जो sentry था वो कॉमिक एक्यूरेट लग नहीं रहा था। हालांकि एशियन के एक्टर्स की कमी नहीं है marvel सिनेमैटिक यूनिवर्स में, लेकिन sentry को बिल्कुल अलग सा ही दिखाना चाहिए जैसे कि कॉमिक्स में देखने को मिला है। इन सब के अलावा दोस्तों सबसे इंपॉर्टेंट बात यहाँ पे ये है कि marvel कास्टिंग को लेके काफ़ी ज़्यादा परेशान चल रहा है। एक तो पहली बात वो kang को रिकास्ट करने वाला है, आप लोग ने खबर सुनी होगी काफ़ी नए एक्टर्स हम लोग को देखने को मिलने वाले हैं, लेकिन वहीं पे sentry की भी कास्टिंग की खबर आ गई है। और marvel इस बार जो भी कॉन्ट्रैक्ट बनाने वाला है उसमें वो 10 बार सोचेगा और 10 पॉइंट लिखेगा ताकि फ्यूचर में कोई भी कांड हो तो marvel बच सके और उसे कोई प्रॉब्लम ना हो। लेकिन फिलहाल दोस्तों marvel की कास्टिंग इसलिए भी ज़रूरी है क्योंकि Marvel Sentry को आगे के 4-5 साल तक यूज़ करने वाला है। जैसे कि हम सब लोग जानते हैं कि अभी एवेंजर्स सीक्रेट वॉर्स या फिर के avengers 5 आने में बहुत समय लगेगा, क्योंकि यहाँ पे अभी चीज़ें तो शुरू ही हो रही है। इन सब की खबर लीक्स हम लोग को टाइम टू टाइम मिलती रहेगी, लेकिन मूवी आते आते बहुत समय हो जाएगा।
यहाँ पे लेकिन marvel चाहता है कि ऑडियंस इंगेज रहे और यहाँ पे नए सुपर हीरोज़ की ज़रूरत भी है। हालांकि marvel को बहुत ज़्यादा टॉन्टिंग मिल रही है कि marvel अब एम सी यू हो गया, चाहे what if की बात करें, चाहे किसी चीज़ की बात करें, तो marvel को अब मेल सुपर हीरोज़ पे भी ज़्यादा फोकस करना पड़ेगा, जिसकी वजह से दोस्तों marvel sentry को बहुत सोच समझ के इंट्रोड्यूस करेगा और इसलिए उसके लिए एक परफेक्ट कास्टिंग खोजी जा रही है। हालांकि यहाँ पे कंपटीशन चल रहा है ryan gosling और henry cavill के बीच में कि इन दोनों में से sentry का रोल कौन प्ले करेगा, लेकिन marvel जब भी इसे कास्ट करेगा तो एक लंबा चौड़ा कॉन्ट्रैक्ट बनाएगा जिसमें sentry हम लोग को काफ़ी लंबे समय तक दिखाई देगा। क्योंकि बात करें thunderbolts की, ये तो मूवी तो आने ही वाली है, लेकिन इन सब के अलावा marvel ने ये डिसीजन लिया है कि अगर thunderbolts अच्छी चल जाती है, sentry की हाइप बढ़ जाती है, तो यहाँ पे आगे जाके हम लोग को फ्यूचर में सोलो sentry मूवी देखने को मिलेगी, जहाँ पे sentry का ओरिजिन काफ़ी परफेक्ट तरीके से दिखाया जाएगा।